हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है srgtuition की एक नई वीडियो में। सो, जैसे हम biotechnology यूनिट पढ़ रहे थे और उसमें हमने biotechnology यूनिट का पहला चैप्टर जो हमारा था biotechnology प्रिंसिपल एंड प्रोसेस, उसको हमने ख़त्म कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, biotechnology का जो हमारा सेकंड चैप्टर है जिसका नाम है biotechnology एंड इट्स एप्लीकेशन, इसको स्टार्ट करने वाले हैं। इसमें हम क्या करेंगे, इस चैप्टर में हम अगर बात करें कि क्या पढ़ने वाले हैं, तो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि जो भी हमने biotechnology के प्रोसेस देखे उसके एप्लीकेशंस क्या हैं, उसको कैसे हम यूज़ करते हैं और कैसे genetically modified organism बताते बनाते हैं, कैसे ट्रांसजेनिक एनिमल बनाते हैं, ट्रांसजेनिक एनिमल्स का क्या यूज़ होता है, इन सब चीज़ों की हम बात करेंगे इस चैप्टर में। अगर हम इस चैप्टर को स्टार्ट करें तो जो एनसीईआरटी में सबसे पहला टॉपिक दिया जाता है इस चैप्टर में वो ये है कि biotechnology का क्या एप्लीकेशन है agriculture फील्ड में। ठीक है, तो सबसे पहला टॉपिक हम आज की वीडियो में क्या पढ़ेंगे कि biotechnology का क्या एप्लीकेशन है agriculture में। इसको समझने के लिए आपको सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि agriculture कितने तरीके के होते हैं और क्यों हमें biotechnology की जरूरत पड़ी agriculture में, इसको हम समझेंगे। तो अगर मैं सबसे पहले बात करूं टाइप ऑफ एग्रीकल्चर्स की, तो agriculture की अगर हम बात करते हैं तो तीन तरीके के agriculture हमें देखने को मिलते हैं। एक हमारा होता है एग्रोकेमिकल बेस्ड agriculture. इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम केमिकल्स का यूज करते हैं। इसमें हम क्या करते हैं, केमिकल्स का यूज करते हैं agriculture में। जैसे कि हम क्या करते हैं, जो फर्टिलाइजर्स डालते हैं, जो फर्टिलाइजर्स डालते हैं वो केमिकल से बने हुए होते हैं। हम कुछ यहाँ पे पेस्ट छिड़कते हैं, मतलब ऐसे केमिकल्स छिड़कते हैं जो हार्मफुल इंसेक्ट्स को मार दे। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, केमिकल को यूज करते हैं। अब आप ये सोचोगे कि इन केमिकल से हमें नुकसान क्या होता है, तो देखो इन केमिकल से हमें बहुत नुकसान होता है। अगर मैं आपको पहला नुकसान बताऊं तो पहला नुकसान ये होता है कि ये सॉइल के अंदर जाके, सॉइल के अंदर जाके ये जो केमिकल हम छिड़कते हैं या पेस्ट हम जो छिड़कते हैं, ये सॉइल के अंदर जाते हैं और सॉइल पॉल्यूशन कॉज करते हैं, जिसकी वजह से होता क्या है कि जो सॉइल की प्रोडक्टिविटी है कह सकते हो, या जो सॉइल की क्वालिटी है वो धीरे-धीरे कम होने लगती है। सेकंड जो हमारा agriculture आता है वो आता है ऑर्गेनिक agriculture. ऑर्गेनिक agriculture में क्या होता है कि हम बायो फर्टिलाइजर्स, बायो फर्टिलाइजर्स मतलब हम ऐसे फर्टिलाइजर्स का यूज करते हैं जो केमिकल फ्री होता है। जैसे हम क्या करते हैं कि जो भी हमारा वेस्ट होता है, जैसे कि अगर मैं आपको एग्जांपल दूं तो जैसे मान लो जो काव डंग होता है और जो हमारे फ्रूट के छिलके होते हैं, उन छिलकों को जब हम ज़मीन में दबा के रखते हैं तो उससे फर्टिलाइजर्स बन जाते हैं। तो उस फर्टिलाइजर को हम यूज़ करते हैं ऑर्गेनिक agriculture में।
और यहाँ पे हम बायोपेस्टिसाइड्स भी यूज करते हैं। अब आप ये सोच रहे होगे कि पहले का तो हमें डिसएडवांटेज पता चल गया कि एग्रोकेमिकल में जब हम केमिकल डालते हैं तो उससे सॉइल की क्वालिटी खत्म होती है। और सेकंड इसमें होता क्या है, इसमें एग्रोकेमिकल बेस्ड agriculture में प्रोडक्शन तो ज़्यादा होती है। पहली बार आप जब किसी ज़मीन पे खेती करोगे और वहाँ पे केमिकल पेस्टिसाइड डालोगे तो वहाँ पे प्रोडक्शन ज़्यादा होगी, लेकिन धीरे धीरे केमिकल के यूज़ करने की वजह से प्रोडक्शन कम होने लगेगी क्योंकि सॉइल की क्वालिटी डिक्रीज हो रही है। अब ऑर्गेनिक agriculture का क्या डिसएडवांटेज होता है कि ऑर्गेनिक agriculture में जो प्रोडक्शन होती है, जो प्रोडक्शन होती है वो कम होती है, जो प्रोडक्शन होती है वो कम होती है। और अगर आपको एक लार्ज पॉपुलेशन को फीड करना है तो आप सिर्फ और सिर्फ ऑर्गेनिक agriculture पे डिपेंड नहीं रह सकते, क्योंकि यहाँ से प्रोडक्शन जो है वो डिक्लाइन कर जाएगी। तो अब हम एग्रोकेमिकल बेस्ड agriculture को भी यूज़ नहीं करना चाहते क्योंकि उसमें हम सॉइल की गुणवत्ता खराब कर रहे हैं। हम ऑर्गेनिक agriculture भी यूज़ नहीं करना चाहते क्योंकि वहाँ पे प्रोडक्शन कम हो रही है। तो हम करेंगे क्या? हम तीसरा जो agriculture है वो ये होता है कि हम जो भी क्रॉप है, जो भी हमारी क्रॉप है उसको हम जेनेटिकली मॉडिफाई कर दें। जेनेटिकली मॉडिफाई करने का मतलब क्या है कि उसके जीन में कुछ चेंज कर दे जिसकी वजह से हमें उसके क्रॉप के अंदर एक नया करेक्टर मिले जो हमारे लिए यूजफुल हो। जैसे कि अगर मैं आपको एग्जांपल दूं तो हम एक टमाटो, एक ट्रांसजेनिक टमाटो होता है जिसको हम बोलते हैं फ्लेवर सेवर टमाटो, जिसको हम अभी आगे भी पढ़ेंगे। तो फ्लेवर सेवर टमाटो क्या होता है, ये इसको मॉडिफाई करा जाता है, इसका जेनेटिक मटेरियल चेंज करा जाता है ताकि ये खराब ना हो जल्दी से। अभी उसको हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। अब हम आगे मूव करते हैं और बात करते हैं GMO यानी कि genetically modified organisms की। अब हम बात करते हैं GMO यानी कि genetically modified organisms की। अब आप बोलोगे कि ये genetically modified organisms होते क्या हैं? ऐसे कोई भी एनिमल्स सॉरी ऐसे कोई भी ऑर्गेनिजम्स, चाहे वो प्लांट हो, बैक्टीरिया हो, फंगस हो, एनिमल हो या वायरस हो, कोई भी हो, अगर हम उसके जीन में कोई मॉडिफिकेशन करते हैं या उसके जेनेटिक मटेरियल में कोई मॉडिफिकेशन करते हैं तो उसको हम बोलते हैं genetically modified organism. यानी जिस भी ऑर्गेनिज्म के जेनेटिक मटेरियल के साथ आपने छेड़छाड़ करी है, आपने उसे चेंज करा है, मैनिपुलेट करा है, अल्टर करा है, मतलब उसे चेंज करा है, उसके जेनेटिक मटेरियल को चेंज करा है, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम क्या बोलेंगे, genetically modified organism बोलेंगे। अब ये genetically modified organism plant भी हो सकते हैं, बैक्टीरिया भी हो सकते हैं, फंगस भी हो सकते हैं, एनिमल्स भी हो सकते हैं।
अब हमने यहाँ पे बात करी थी कि agriculture में हम जेनेटिकली इंजीनियर्ड क्रॉप का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, यानी कि हम इसमें क्या करेंगे, किसी क्रॉप को जेनेटिकली मॉडिफाई करेंगे। तो हम क्रॉप को जेनेटिकली मॉडिफाई करें क्यों, इससे हमें क्या फायदा मिलेगा, हम इस चीज को जानते हैं। Genetically modify crop are useful in, अगर मैं जेनेटिकली मॉडिफाई करता हूं किसी क्रॉप को तो उससे हमें क्या-क्या फायदे मिल सकते हैं। पहला फायदा यह है, made crop more resistance to abiotic stress. अगर मैं किसी भी क्रॉप को, आ, क्या करता हूं, जेनेटिकली मॉडिफाई करता हूं, तो उससे हमें एक ये फायदा हो सकता है कि जो क्रॉप हो वो रेजिस्टेंस दे एबायोटिक स्ट्रेस के लिए। एबायोटिक स्ट्रेस क्या होते हैं? एबायोटिक स्ट्रेस जैसे कि ड्राउथ आ जाना, ठीक है, ड्राउथ आ जाना या फिर आपका, आ, बाढ़ आ जाना, ये सारी चीजें हमारी एबायोटिक स्ट्रेस में आती हैं, जितनी भी नेचुरल कैलेमिटीज होती हैं। तो अगर मान लो ड्राउथ आ गया तब भी वहां पे जो क्रॉप है वो सरवाइव कर सकती है क्योंकि मैंने उसे जेनेटिकली मॉडिफाई करा है। तो ये पहला एडवांटेज हो गया। दूसरा एडवांटेज क्या हो गया? दूसरा एडवांटेज ये है कि ये हेल्प करता है हमें to reduce post harvest losses. खेती के बाद आपने खेत काट ली, फसल काट ली, उसके बाद जब हम रखते हैं किसी क्रॉप को अपने घर में तो वो कई बार सड़ जाती हैं, तो उस पोस्ट हार्वेस्ट लॉस को हम रिड्यूस कर सकते हैं किसी भी क्रॉप को जेनेटिकली मॉडिफाई करके। और इसका भी आप एक एग्जांपल भी पढ़ोगे, फ्लेवर सेवर टमाटो। तीसरा अगर हम बात करें तो जो जेनेटिकली मॉडिफाई क्रॉप होती हैं ये क्या करती हैं, जो भी केमिकल पेस्टिसाइड्स हैं इन पे होने वाले खर्चों को कम कर देती है। और ये कम कैसे करती है? ये कम ऐसे करती है कि केमिकल पेस्टिसाइड का जो यूज होता है उस यूज को ये कम कर देते हैं। और जब अगर हम केमिकल पेस्टिसाइड को कम यूज करेंगे तो जो हमारे खर्चे हैं वो भी कम होंगे और साथ ही साथ सॉइल की हेल्थ पे भी कम इफेक्ट पड़ेगा। फोर्थ अगर हम बात करें कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप क्यों हमारे लिए यूजफुल हो, फोर्थ पॉइंट्स की, तो फोर्थ पॉइंट ये है कि ये इंक्रीज करता है efficiency of mineral uses by plant. मतलब कि प्लांट आपको पता है मिनरल्स को खींचता है सॉइल में से, तो अगर हम किसी भी प्लांट को जेनेटिकली मॉडिफाई करते हैं तो हो सकता है कि वो सॉइल में से, सॉइल में से कम मिनरल्स को खींचे और उस कम मिनरल से अपना मैक्सिमम आउटपुट दे, ठीक है। इसी को हम बोलते हैं कि एफिशिएंसी को इंक्रीज करना, कम चीज में, अ, ज्यादा काम करना, जैसे कि कम सैलरी में ज्यादा मेहनत करना, उसी तरीके से कम मिनरल्स को प्लांट खींचेगा लेकिन उससे ज्यादा आउटपुट लेगा, तो इसी को हम बोलते हैं एफिशिएंसी इंक्रीज करना। और ये कैसे हो सकता है? जब मैं किसी क्रॉप को जेनेटिकली मॉडिफाई कर दूं। फिफ्थ पॉइंट हमारा क्या आता है कि हम किसी भी क्रॉप में जो फूड मिल रहा है उस क्रॉप से, जैसे कि अगर मैं आपको, अ, राइस की बात करूं तो उसकी हम न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ा सकते हैं। न्यूट्रिशनल वैल्यू मतलब उसके अंदर प्रेजेंट आयरन, ठीक है, विटामिन, अमीनो एसिड, इन सबको बढ़ा सकते हैं। जैसे कि हमारा एनसीईआरटी में एक दिया गया एग्जांपल है Golden rice का। अगर हम बात करें Golden rice की, तो Golden rice में जो विटामिन ए की मात्रा है वो नॉर्मल राइस से ज्यादा होती है। सो, अब हम ये देखते हैं कि Golden rice बना कैसे, ठीक है। सबसे पहले Golden rice का जो नेम है उसको हम बोलते हैं ओराइजा सैटिवा, और ये एक क्या है, ट्रांसजेनिक वैरायटी है। ट्रांसजेनिक वैरायटी क्यों है? क्योंकि हमने इसके डीएनए को अल्टर करा, इसके डीएनए में कुछ चेंज करा। तो Golden rice जिसका नाम ओराइजा सटाइवा, ये हमारी ट्रांसजेनिक वैरायटी है। अब ये जो हमारा Golden rice है ये कंटेन करता है बीटा कैरोटीन। क्या कंटेन करता है? बीटा कैरोटीन, जो कि एक तरह का प्रोविटामिन ए है। प्रोविटामिन ए का मतलब क्या है कि जब आप बीटा कैरोटीन को खाओगे तो बीटा कैरोटीन बॉडी में टूटने के बाद विटामिन ए बनाएगा, इसीलिए बीटा कैरोटीन को प्रोविटामिन ए कहते हैं। और Golden rice में क्या होता है? बीटा कैरोटीन होता है। अब हम बात करते हैं कि Golden rice बना कैसे होगा, ठीक है। सो हमने क्या करा, हमने सबसे पहले एक ऐसे जीन को ढूंढना चाहा जो विटामिन ए या प्रोविटामिन ए के लिए कोड करता हो। तो ऐसा जीन हमें मिला डैफोडिल प्लांट में। कहां मिला? डैफोडिल प्लांट में। हमने डैफोडिल प्लांट लिया, वहां से आइसोलेशन करा जीन का जो कि कोड करता है बीटा कैरोटीन के लिए, ठीक है। अब हमने क्या करा, उस जीन को एक वेक्टर के साथ मिला के, उस जीन को एक वेक्टर के साथ मिला के रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया। क्या करा? रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया। और इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को हमने जो टेम्परेट रीजन में प्रेजेंट राइस की वैरायटी थी उनमें इंट्रोड्यूस कर दिया। क्या करा कि जो टेम्परेट रीजन में प्रेजेंट राइस की वैरायटी थी उनमें इंट्रोड्यूस कर दिया और फिर उनको कल्चर करा, क्योंकि biotechnology में हमने पढ़ा है कि हमें होस्ट में इंट्रोड्यूस कराने के बाद उसको कल्चर भी करना होता है। तो हमने उसके बाद क्या करा, उसको कल्चर करा और उसको जब हमने बहुत agriculture कह सकते हो मानसून तक कल्चर करा, उसकी काफ़ी फसल्स बना ली, तो वहां से हमें Golden rice की वैरायटी मिली जिसके अंदर बीटा कैरोटीन था। और बीटा कैरोटीन जब हमारी बॉडी में जाता है तो वहां से हमें विटामिन ए मिलता है। तो इस तरीके से Golden rice जो है वो क्या हो पाया आपका, विटामिन ए एनरिच्ड हो पाया। अब हम बात करते हैं फ्लेवर सेवर टमाटो की, जो कि हमारा एक क्या है, ट्रांसजेनिक टमाटो है। और इसको हम क्यों यूज़ करते हैं? इसको हम इसलिए यूज़ करते हैं ताकि हम पोस्ट हार्वेस्ट लॉस को कम कर सकें। अब सबसे पहले हम ये समझते हैं कि टमाटर जो है वो ख़राब होते क्यों हैं, ठीक है। उसके बाद हम ये समझेंगे कि हमने क्या करा जिससे टमाटो ख़राब होना कम हो गए। तो देखिए, जो नॉर्मल टमाटो होता है उसका वो जो डीएनए होता है वो सबसे पहले एमआरएनए बनाता है और फिर एमआरएनए से प्रोटीन बनता है। यहाँ पे जो प्रोटीन है वो एक एंजाइम है जिसका नाम है पॉलीगैलेक्टोयूरनेज। क्या नाम है? पॉलीगैलेक्टोयूरनेज। ये पॉलीगैलेक्टोयूरनेज क्या करता है, टोमेटो को सॉफ्ट करता है, टोमेटो को सॉफ्टनेस प्रोवाइड करता है। तो ये सॉफ्टनेस अगर कुछ समय तक रहे तो तो अच्छी बात है, लेकिन अगर टोमेटो ज़्यादा ही सॉफ्ट हो गया तो हम बोलते हैं कि टोमेटो जो है वो सड़ गया है। इसीलिए जब देखो आपकी मम्मी जो मार्केट से टमाटो लाती है वो थोड़े ज़्यादा हार्ड होते हैं, ठीक है, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होते, क्योंकि जो ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं वो ज़्यादा जल्दी ख़राब होते हैं। तो अब हमने क्या करा, नॉर्मल टमाटो में पढ़ लिया कि कौन है जो रिस्पॉन्सिबल है टोमेटो की सॉफ्टनिंग के लिए, क्या नाम है उस एंजाइम का, पॉलीगैलेक्टोयूरनेज। अब हम क्या करते हैं, हम एक टेक्निक का यूज़ करते हैं, हम एक टेक्निक का यूज़ करते हैं जिसका नाम है आरएनए इंटरफेरेंस या फिर एंटी सेंस आरएनए टेक्निक। इसमें हम क्या करते क्या हैं और कैसे करते हैं, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, जिसमें हम आरएनए इंटरफेरेंस को डीपली स्टडी करेंगे और वहां पे एक बढ़िया सा आप एग्जाम्पल भी देखोगे पेस्ट रेसिस्टेंट प्लांट बनाने का। अभी आप सिर्फ इतना समझो कि फ्लेवर सेवर टमाटो को या नॉर्मल टमाटो को प्रिवेंट करने के लिए, ताकि वो सड़े ना, इसके लिए हम एक टेक्निक यूज करते हैं आरएनए इंटरफेरेंस की, जिसको हम एंटीसेंस आरएनए टेक्निक भी बोलते हैं। इसमें होता क्या है कि ये जो आपका डीएनए था, आपको पता है कि डीएनए जो है वो एक ही स्ट्रैंड बनाता है आरएनए की, एक ही स्ट्रैंड बनाता है आरएनए की। बट हमने यहाँ पे क्या करा, हम यहाँ पे इसके डीएनए में कुछ मॉडिफिकेशन करते हैं, इसके डीएनए में कुछ मॉडिफिकेशन करते हैं, जिसकी वजह से इसके ये जो दोनों स्ट्रैंड है ये आरएनए के लिए कोड कर देते हैं, जिसकी वजह से होता क्या है कि हमारा एक डबल स्ट्रैंड एमआरएनए बन जाता है। हमारा होता क्या है, एक डबल स्ट्रैंड एमआरएनए बन जाता है। और ये डबल स्ट्रैंड एमआरएनए बनता क्यों है, क्योंकि हमने इसके डीएनए में कुछ मॉडिफिकेशन करी जिसकी वजह से दोनों ही स्ट्रैंड कॉपी हो गए। नॉर्मली जो स्ट्रैंड एमआरएनए बनाता है या नॉर्मली जो एमआरएनए बनता था उसको हम सेंस एमआरएनए बोलते हैं, और जो मॉडिफिकेशन के बाद हमारा सेकंड एमआरएनए बना है जो कि मिलके डबल स्ट्रैंड आरएनए बनाएगा, उसको हम एंटीसेंस आरएनए कहते हैं। अब एंटीसेंस आरएनए और हमारा सेंस आरएनए ये दोनों मिलके डबल स्ट्रैंड आरएनए बना देते हैं, ठीक है। डबल स्ट्रैंड आरएनए बन गया, जिसकी वजह से क्या होगा, डबल स्ट्रैंड आरएनए कभी भी क्या ट्रांसलेशन शो नहीं करता। याद रखना, डबल डबल लेंथ का जो हमारा सॉरी डबल स्ट्रैंड आरएनए जो होता है वो हमारा कभी भी प्रोटीन नहीं बनाता, ठीक है। क्या करता है, प्रोटीन नहीं बनाता, जिसकी वजह से क्या होगा, अगर वो प्रोटीन नहीं बनाएगा मतलब वो एंजाइम नहीं बनाएगा, और कौन सा एंजाइम नहीं बनेगा, पॉलीगैलेक्टोयूरनेज। यानी कि अब जो टोमेटो की सॉफ्टनिंग है वो उतनी तेजी से नहीं होगी जितनी तेजी से होनी चाहिए थी, जिसकी वजह से जो सॉफ्टनिंग ऑफ टोमेटो है वो रुक जाएगी और हमारा जो पोस्ट हार्वेस्ट लॉस है वो रुक जाएगा, और आप इसको ज़्यादा दिनों तक घर में स्टोर करके रख सकते हो। सो ये हमारा फ्लेवर सेवर टमाटो का कॉन्सेप्ट था कि कैसे हम उसको पोस्ट हार्वेस्ट लॉस से बचाएं।
अब हम क्या करते हैं, एक तीसरी क्रॉप की बात करते हैं जिसको हमने जेनेटिकली मॉडिफाई करा है और इसका नाम है Bt cotton. अब Bt cotton को समझने से पहले आपको बीटी टॉक्सिन के बारे में पता होना चाहिए कि ये होता क्या है और ये कैसे वर्क करता है। तो अगर मैं बात करूं बीटी टॉक्सिन की, तो इसको प्रोड्यूस करा जाता है बैसिलस थ्यूरिनजेनेसिस के द्वारा। बैसिलस थ्यूरिनजेनेसिस एक बैक्टीरिया है जो कि एक टॉक्सिन बनाता है और इस टॉक्सिन को हमने नाम दे दिया बीटी टॉक्सिन, ठीक है। अब होता क्या है कि बैसिलस थ्यूरिनजेनेसिस ये जो बीटी टॉक्सिन बनाता है ये इनएक्टिव फॉर्म में बनाता है। किस फॉर्म में बनाता है? इनएक्टिव फॉर्म में बनाता है। अब आप पूछोगे कि अगर ये इनएक्टिव फॉर्म में बनाता है तो ये किस तरीके से किसी भी इंसेक्ट को किल करता है? तो होता क्या है, ये होता तो इनएक्टिव फॉर्म है, बट इसको एक्टिव होने के लिए, इसको एक्टिव होने के लिए एल्कलाइन मीडियम चाहिए होता है। कैसा मीडियम चाहिए होता है? एल्कलाइन, यानी कि थोड़ा बेसिक मीडियम चाहिए होता है। तो होता क्या है, बैसिलस थ्यूरिनजेनेसिस जो इनएक्टिव प्रोटीन जिसको हम टॉक्सिन बोल रहे हैं उसको प्रोड्यूस करता है। जब ये इनएक्टिव प्रोटीन या इनएक्टिव टॉक्सिन एंटर करता है इंसेक्ट के मिड गट में, तो वहां पे एल्कलाइन मीडियम होने की वजह से, एल्कलाइन मीडियम होने की वजह से ये जो टॉक्सिन है ये एक्टिव हो जाता है। और ये एक्टिव होके क्या करता है, जो भी इंसेक्ट ने, जिस भी इंसेक्ट ने इस इनएक्टिव प्रोटीन को खाया था उसके मिड गट में पोर क्रिएट करता है, यानी कि छेद क्रिएट करता है, जिसकी वजह से उस इंसेक्ट की डेथ हो जाती है। अब यहाँ पे बोर्ड एग्जामिनेशन में एक बहुत फेमस क्वेश्चन है जो कई बार पूछा जाता है कि जो बैसिलस थुरिंजिएंसिस टॉक्सिन बनाता है, जिसको हम बीटी टॉक्सिन बोल रहे हैं, वो एक इंसेक्ट को किल करता है, लेकिन वो बैसिलस थुरिंजिएंसिस को किल नहीं करता। इसका रीजन क्या है, ये आपसे पूछा जाता है। तो इसका रीजन ये है क्योंकि वो जो बीटी टॉक्सिन बना रहा है वो इनएक्टिव फॉर्म में बना रहा है। अब वही बात को आगे लिखा गया है, Some strain of Bacillus thuringiensis produce protein that kill certain insects such as। अब यहाँ पे आपको इंसेक्ट्स के बारे में बताया जा रहा है कि बैसिलस थुरिंजिएंसिस जो है वो किन-किन इंसेक्ट्स को किल करते हैं। तो जो टॉक्सिन प्रोड्यूस करा जाता है बैसिलस थुरिंजिएंसिस के द्वारा वो लेपिडो पैटर्न्स को किल करते हैं, ठीक है। इनमें हमारे टोमैको बडवॉर्म आते हैं, कॉर्न बोरर्स आते हैं एंड कॉटन बुलवॉर्म जैसे इंसेक्ट आते हैं। तो लेपिडो सॉरी लेपिडो पैटर्न्स को इनमें जितने भी इंसेक्ट आते हैं उन सबको बैसिलस थुरिंजिएंसिस के जो प्रोटीन है या जो टॉक्सिन है वो किल करते हैं। सेकंड, अगर हम बात करें तो ये कॉलियो पैटर्न्स में बीटल्स को किल कर सकती हैं, डाई पैटर्न्स में ये फ्लाइज एंड मॉस्किटो को किल कर सकते हैं।
अब इनके आपको कुछ जीन के एग्जाम्पल दिए गए हैं, वो जीन जो टॉक्सिन के लिए कोड करते हैं और किस इंसेक्ट को मारते हैं वो भी आपको बताया गया है। तो क्राई वन ए बी ये एक जीन है, क्राई वन ए बी ये एक जीन है जो कि कॉर्न बोरर के अगेंस्ट टॉक्सिन बनाता है। कॉर्न बोरर एक इंसेक्ट है, उस इंसेक्ट के लिए टॉक्सिन कौन बनाता है, क्राई वन ए बी। इसी तरीके से cry one A C and cry two A B हमारे दो और जीन हैं जो कि कॉटन बुलवॉर्म के अगेंस्ट कोड करते हैं टॉक्सिन के लिए। अब यहां पे बात आती है कि ये जो हम प्लांट को मॉडिफाई करते हैं ये करते कैसे हैं और इससे कैसे जो हमारी क्रॉप है वो प्रिवेंट होती है इन इंसेक्ट से, ठीक है। सो यहां पे हम सबसे पहले क्या करेंगे कि एक बैसिलस थुरिंजिएंसिस से, किसी भी एक बैसिलस थुरिंजिएंसिस से हमने क्राइजीन को आइसोलेट कर लिया। क्या करा, क्राइजीन को आइसोलेट कर लिया और इस क्राइजीन को, इस क्राइजीन को आ, हमने एक वेक्टर के साथ मिला के आरडीएनए बना दिया, एक वेक्टर के साथ मिला के आरडीएनए बना दिया और इस आरडीएनए को हमने जिस भी क्रॉप को हमें प्रिवेंट करना है उस क्रॉप के अंदर इंट्रोड्यूस करा दिया। जैसे सॉरी जैसे कि मान लो आपको कॉटन प्लांट्स को प्रिवेंट करना है तो आपने कॉटन प्लांट्स के अंदर इस आरडीएनए को इंट्रोड्यूस करा दिया और फिर इन प्लांट्स को कल्चर कराया, ठीक है। अब होगा क्या कि जब कॉटन प्लांट को आपने कल्चर कराया और फिर इनको agriculture में लगाया, इनकी इनको बड़ा कराने की कोशिश करी, इनको ग्रो करवाया, तो होगा क्या, मान लो कि कोई आपका इंसेक्ट आए जो कि कॉटन को खाना चाह रहा है, जिसको हम कॉटन बुलवॉर्म बोलेंगे उस इंसेक्ट को, तो कॉटन बुलवॉर्म आया, वो आपके कॉटन को डैमेज पहुंचाना चाह रहा है, तो वो जैसे ही इस कॉटन को डैमेज करने जाएगा उसके अंदर जो क्राइजीन है, सॉरी उसके अंदर होगा क्या कि ये जो क्राइजीन था इस कॉटन प्लांट के अंदर, इस कॉटन प्लांट के अंदर ये क्राइजीन क्या करेगा, सबसे पहले एमआरएनए बनाएगा, फिर एमआरएनए से क्या होगा, इनएक्टिव प्रोटीन बनेगा, इनएक्टिव प्रोटीन यानी कि हमारा क्राइप्रोटीन बनेगा। अब यहां पे एक जो सबसे ज्यादा सवाल पूछा जाता है कई बार बोर्ड एग्जामिनेशन में कि सी आर वाई और सी आर वाई इनमें क्या फर्क है। तो ये जो स्मॉल लेटर में लिखा है ये हमारी जीन होती है और ये जो कैपिटल लेटर में लिखी होती है ये हमारी प्रोटीन होती है, ये आप याद रखना। तो क्राइजीन से क्या हुआ, क्राइजीन को जिसको हमने इंट्रोड्यूस करा था कॉटन प्लांट के अंदर, तो उसके अंदर पहले एमआरएनए बना, फिर इनएक्टिव प्रोटीन बना जो कि हमारा क्राई प्रोटीन था। अब होगा क्या कि क्राई प्रोटीन इस कॉटन प्लांट के अंदर मौजूद है, जैसे ही कोई इंसेक्ट इस कॉटन प्लांट को आके हार्म पहुंचाना चाहेगा, सबसे पहले होगा क्या कि क्राई प्रोटीन उसकी बॉडी में चला जाएगा, क्योंकि वो उसको खाने की कोशिश कर रहा है, उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है तो क्राई प्रोटीन को वो खा लेगा। अब क्योंकि उसने क्राई प्रोटीन को खा लिया और क्राई प्रोटीन को एक्टिवेट होने के लिए कैसा पी कैसा मीडियम चाहिए, अल्कलाइन मी अल्कलाइन मीडियम चाहिए। तो क्राई प्रोटीन इंसेक्ट के मिडगट में जाने के बाद एक्टिव हो जाएगा, क्योंकि मिडगट में उसे अल्कलाइन पीएच मिल जाएगा। तो वहां पे एक्टिव होने के बाद ये क्या करेगा, जो भी मिडगट है उसमें पोर क्रिएट करेगा और पोर क्रिएट होने की वजह से उस इंसेक्ट की क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी और हमारा जो प्लांट है वो सेफ हो जाएगा, वो बच जाएगा। इस तरीके से हम biotechnology को यूज करके अलग अलग तरीके के प्लांट्स बनाते हैं, जिसमें हमने सबसे पहले विटामिन एनरिच Golden rice देखे, फिर हमने फ्लेवर सेवर टमाटो देखे, फिर हमने Bt cotton देखा। अब agriculture में एक और हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है जो कि है टोमैको प्लांट को लेके, कि टोमैको प्लांट को हम कैसे बचाते हैं एक पेस्ट से, जिसका नाम है मेलाइनोगेटो इग्नोशिया। सॉरी मैंने नाम गलत प्रोनाउंस कर दिया, मिलाइडोगाइना इनकॉग्निशिया से कैसे हम टोमैको प्लांट को बचाते हैं हम ये देखेंगे, ठीक है। लेकिन वो टॉपिक क्योंकि काफ़ी बड़ा है और काफ़ी डीपली समझने वाला है, तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो आई होप ये जो आज की वीडियो है आपको अच्छे से समझ आई हो, और मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम आरएनए इंटरफेरेंस के बारे में पढ़ेंगे।